हे गाई अससलाम अलेकूम कैसे हो आप लोग आई हो कि आप से थीक होंगे मैं हुसेफ इस वाली वीडियो के अंदर हम एक इंस्टाग्राम स्टोरी एक फैशन ब्रैंड के लिए ब्लाक एंड वाइट में डिजाइन करने वाले तो आए स्टार्ट करते हैं सबसे पहले तो आपको साइज ले लाना है इंस्टाग्राम स्टोरी का जो भी साइज आप लेते हो आप गूगल के उपर साइज कर सकते हो इंस्टाग्राम साइज के लिए इस्टाग्राम स्टोरी साइज के लिए तो मैंने यह पर साइज ले 1080 pixels by 1920 pixels resolution मैंने यह पर 120 pixels रखा ह सकते हो. तो मैंने जैसे कि आपको बताए कि एक फेशन ब्रैंड के लिए है तो मैंने यहापके कुछ इमेजेस डाउनलोड करके रखे हुए अलडेडी मैं इसका लिंक आपको दिस्क्रेप्षन में दे दूँगा आप वहां से जाके डाउलोड कर सकते हैं यहां पर क्लिक एंड ड्राइग करके यह इमेज को ले लिया यहां पर थोड़ा सा मैं इसका लेवल एडजेस्स कर लेता हूँ यहां इसको साथ ही में ब्लाक अन वाइट में कनवर्ड कर दूँगा आप देख रही कि यह एक ब्लाक अन वाइट इमेज के अंदर कनवर्ड हो चुका है इस इमेज के बैक्राउंड में एक सॉलिड कलर का लेर जो कि ब्लाक होगा तोटली उसको मैं अपलाई कर दूँगा यहां पर मैं फिर से आप यह लेवाइल को थोड़ा से एड़ेस्ट कर लूँगा इस वाली वीडियो के सरी मैं आपको यह पताना चाहता था कि आप कलर के बिना भी कोई इंस्टाग्राम के लिए स्टूरी या कोई पोस्टर या कोई बैनर आप बिना कलर के मतलब ब्लाक और वाइट के इंदर एक्ट्रेक्टिव तरी किसे आप डिजाइन कर सकते हो तो मैं सिंपली यहां से अपना जो टेक्स्ट है उसको कॉपी कर लूँगा यहां पर पेस्ट कर दूँगा यहां पर देन इसको मैं कंट्रोल टी प्रस केरके थोड़ा सा इसका एड्जेस्मेंट कर लूँगा सबसे पहले तो मैं यहां पर इसको रिसेट कर दूँगा फॉन्ट मैं यहां पर चूज करूँगा बैर लो इसको थोड़ा सा मैं size इसका increase कर देता हूँ और text के लिए हम एक effect यहाँ पर बनाएंगे एक simple सा effect मैं बनने हो ला हुई हूँ तो ध्यान से दिखना कि किस तरह से मैं यह text effect बनाता हूँ मैं इसको simply इसको white कदर के अंदर convert कर दूँगा देन मुझे जो effect बनाना है उसके लिए मैं इसका duplicate copy कर लूँगा और simply मैं इसके ऊपर इसको drag करके लिए होगा और आप Ctrl J प्रेस करके भी आप duplicate copy कर सकते हो या तो फिर layer के अंदर layer panel के अंदर alt प्रेस करके आप इसको drag करेंगे तो duplicate copy बन जाएगा देन मैं यहाँ पर select कर रहा हूं इतना part मुझे निकाल देना है तो मैं alt प्रेस करके आप मास्क वाले option के उपर जाओंगा देन क्लिक कर दूँगा तो यह निचे वाला part इसका थोड़ा सा hide हो जाएगा ठीक है देन अगेन मैं इसका और एक copy यहाँ पर बनाओंगा तो यह जो text effect आम बनने ओले है इसकी लिए यह जो copy मैं बना रहा हूं यह अच्छा दिखता है मैं simply यहाँ पर brush tool लोगा देन इसका size थोड़ा सा निक्रस कर दूँगा और नीचे वाला part आगेन मैं यहाँ पर hide कर दूँगा उसका थोड़ा सा इसको में click and drag करके ऊपर लेके जाओंगा अगेन मैं इसका और एक copy बना लेता हूं यहाँ यह दिखने में काफे अच्छी दिखती है इसलिए मैं यह वाला effect fashion manner के इसको हमें group के अंदर add करेंगे ctrl-g प्रेस कर सकते हैं यहाँ और इसका नाम दूँगा मैं यहाँ पर टाइपो आप नाम दे सकते हैं फिलाल कि मैं इसको hide कर देता हूं देन काम करते हैं इस image के उपर कि हमको थोड़ा सा एक कुछ effect इसके उपर भी ड्रॉ करना है तो आप कि मैं किस तरह से इसके उपर भी effect ट्रॉ करता हूं मैंने simply यहाँ पर लासो टूल लिया है और इसको मैं थोड़ा सा distraction वाला effect थोड़ा से यहाँ पर यह करूँगा तो जैसे कि paper कट जाता है ना उस तरह से मैं कुछ यहाँ पर effect करना ट्राइ करूँगा इन मैंने इतना से लेक कर लिया है इमेज के ऊपर जाएंगे और mask apply करेंगे यहाँ पर alt प्रेस करके तो यह mask भी apply हो चुका है यहाँ पर अगें मैं simply bottom में भी जो है simple सा वही effect में यहाँ पर आड़ करूँगा थोड़ा सा आइप वाला जो effect है हमारा ctrl T प्रेस करके मैं उसको टॉप में लेकर जाओंगा और यहाँ पर मैं उसको रख दूँगा और थोड़ा साइस में बेगर करूँगा इस वाले जो इस टाइप को जो बैनर होते है इस टाइप को जो पोश्टर्स होते आप इसके अंदर होता है कि आप जिस तरह से चाहूँ आपकी font arrangement या आपकी size arrangement आप कर सकते हैं तो यहाँ पर मैं brand जो है इसका कुछ इन्होंने दिया था मुझे यहाँ पर Glamocha fashion store बूलके एक brand है इनगा तो उसके लिए हमें यह banner की create कर रहे हैं तो मैं simply यहाँ पर rectangle tool से square rectangle create करूँगा यहाँ देन मैं यहाँ पर लिख दूँगा Glamocha fashion store को paste कर दूँगा यहाँ और इसका मैं font ले रहा हूँ अपरील fat paste मैं इसका link दिस्क्रिप्शन में दे दूँगा आपको वहाँ से जा के आप copy कर सकते हैं directly simply इसका color पर मैं white रख दूँगा और इसको थोड़ा कर लेता है bigger और ले और जो हमने cut किया था fashion store उसका size मैं थोड़ा साइड़िस कर लेता हूँ यहाँ यहाँ देन मैंने एक image यहाँ पर download करे की थी उसको भी मैं यहाँ पर drag करके लेकर आता हूँ यह थोड़ा सा effect डालने के लिए मैंने image को download किया था तो simply मैं इसको rotate करके थोड़ा सा big कर लेता हूँ और पूरे image को cover कर देंगा इस तरह से मैं इसको यहाँ पर apply कर दूँगा तो मैं इसको type of initial लेके जाऊँगा और इसका blending option मैं blending mode इसका मैं change कर दूँगा थोड़ा सा तो मैं यहाँ पर screen रखाए आप देख सकते कि आपको कुण सा effect आपको suitable लग रहा है आप उस तरह से रख सकते तो simply यहाँ पर मैं एक box add करूँगा जो कि हमको उसके अंदर हम करेंगे coupon जो भी आपका discount होगे रहे है उसका text add है यहाँ पर कराएगा हमको तो मैं simply यहाँ पर कर देता हूँ add आप देख लेगा मैं किस तरह से add कर रहा हूँ तो हमारा यह लेबल भी यहाँ पर add हो चुका है जैसे के लिए से करें मैं इसको ग्रूप में add कर देता हूँ और simply इसको मैं align कर लेता हूँ प्रॉपरली एक जगे पर देन मैं यहाँ पर थोड़ा सा text add करना चाहूँगा जो कि मैं by default यहाँ पर add कर दूँगा लोरेम इसमोला text simply मैं यहाँ पर एक text box add करूँगा जो कि मैं इसके अंदर एक dummy text add करना चाहूँगा यहाँ पर already add हो चुका है देन मैं इसका जो font है उसको थोड़ा सा change कर दूँगा regular के उपर रखूँगा मैं यहाँ पर जैसे कि देख रहे है कि पढ़ने में थोड़ा सा hard जा रहा है तो मैं यहाँ पर background के अंदर simply यहाँ एक box add कर दूँगा black color का इसकी opacity मैं थोड़ी से down कर दूँगा ओके तो यह द copy करके alt press करके duplicate कर लूँगा देन मैं यहाँ पर इसको नीचे drag करके लेकर आँगा और simply इसके अंदर मैं एक और एक text add करना चाहूँगा यहाँ पर इसका मैं border white कर देता हूँ और इसका feel मैं off कर देता हूँ ठीक है opacity मैं इसको normal कर दूँगा हमारा जो box है 70% off होला इसको इसक पर एक डेमी text add करूँगा हो सकता है कि आपने मुझे instagram के पर follow नहीं किया है तो मैं आपका मेरा instagram id यहाँ पर लिक रहा हूँ तो आप प्रिवियस वीडियो आपने नहीं देखिए तो प्लीज वह भी वीडियो देख लेना कापी अच्छे वीडियो मैं यहाँ पर बना रहा यहाँ यहाँ पर मैंने यह text भी add कर दिया है simply मैं इसका color थोड़ा सा black करके देखूँगा कि यह किस तरह से दिख रहा है तो यह black में थोड़ा सा अच्छा दिख रहा है तो मैं यहाँ पर black करेने दूँगा यहाँ पर instagram के जो handle से मैं और लोगों मैंने copy करके लिया था यह चोटी-चोटी details जो है आपको काफी काम आती है तो आप इस तरह से भी आप एड कर इसके बना सकते देन simply मैं इस वारे text को अगेन यहाँ पर copy करके यहाँ पर भी अगर आप एड करना चाहो तो आप कर सकते तो मैंने यहाँ पर simple text को यहाँ पर add किया है लिखने में काफी attractive लगता है काफी modern लगता है लुक तो आप इस लुक को भी आप इस लुक के साथ भी आप जा सकते इंस्ताग्राम स्टोरी भी बना सकते तो लास्ट में हम इसको finishing करने के लिए ctrl alt shift और e press करेंगे यहाँ पर एक layer एड हो जाएगा totally इसको मैं थोड़ा सा noise एड करूँगा इसके उपर बैनर को हमने काफी creative way से black and white color के अंदर design किया है तो यह दिखने में और भी cool लग रहा है तो done यह रहा हमारा वो Instagram स्टोरी आप इस तरह से design कर सकते black and white के अंदर यह काफी modern तरीका है और उमिद करता हूँ कि आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा मैं मिलता आपको next video के अंदर आपने अगर previous video ने देखिए तो please इस link के ओपर click करके previous video देख लेना तो मिलते है next चुडेग अंदर तब तक लिए take care